Hello students, welcome to my channel maths with Pooja. बेटा जी, स्क्रीन पर आपको टॉपिक दिखाई दे रहा है date sheet for SAT exams November 2022, यानी कि सेट टू की आपकी DATE SHEET है ये। सेट टू का MATHS सिलेबस मैं पहले ही MATHS की हर क्लास का सिलेबस जो कि सेट टू में आने वाला है मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। आप मेरे चैनल पर देख सकते हो, आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा। और सभी क्लासेस के MATHS के सेट के SAMPLE PAPERS भी मैं बहुत बहुत जल्द डालने वाली हूँ, जिसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन को प्रेस कर लो और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करो। जल्दी से हम पहले आपकी DATE SHEET देख लेते हैं, फिर एक दो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको देखेंगे। ये देखिए, आपका एग्ज़ाम, पहला एग्ज़ाम होगा 28 नवंबर मंडे को, before recess and after recess. Before recess eleventh class का इंग्लिश कोर या इलेक्टिव का, और ट्वेल्थ क्लास के बहुत सारे एग्ज़ाम हैं, आप देख सकते हो। ये है MATHS, बायो और पॉल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पर, अ, स्टार लगा हुआ है, जिसका मतलब मैं आपको अभी बताती हूँ। इसके बाद आपका उसी दिन आफ्टर रिसेस एग्जाम होगा प्लस वन का इको होम साइंस का, प्लस टू का Sanskrit, Punjabi, Urdu, O S S, entrepreneurship का हो जाएगा। ये आपका यहाँ केवल इलेवन ट्वेल्थ का होगा। उनतीस को सभी क्लासेस के स्टार्ट हो जाएंगे, जिसमें सिक्स्थ का हिंदी का, सेवन्थ का MATHS का, एट्थ का इंग्लिश का, नाइन्थ का इंग्लिश का, टेंथ का MATHS का, इलेवेंथ का मैथ, बायो, पॉलिटिकल और पब्लिक एड का। मॉर्निंग की बात कर रही हूँ मैं ये। और ट्वेल्थ का हिस्ट्री, फिजिक्स और अकाउंट्स का पेपर हो जाएगा। ठीक है, और अब हम इवनिंग शिफ्ट की बात करते हैं। किस दिन की? उनतीस तारीख की। उनतीस तारीख की ही बात मैं कर रही हूँ, फ्राइडे की। तो उनतीस को सिक्स्थ का इवनिंग में होगा MATHS का, सेवन्थ का एसएस का, एट्थ का हिंदी का, नाइन्थ का Sanskrit, Urdu, drawing, Punjabi, PHE और एनएसक्यूएफ का, टेंथ का हिंदी का, इलेवेंथ का फाइन आर्ट्स, म्यूज़िक, साइको और एग्रीकल्चर का, और ट्वेल्थ का एनएसक्यूएफ और फिजिकल एजुकेशन का। ठीक है, एक दिन में आपके दो दो एग्जाम होंगे। ये देख लीजिए, ये आपकी 28 तारीख की DATE SHEET है, ये आपकी 29 तारीख की DATE SHEET है। और अब मैं आपको 30 नवंबर की DATE SHEET बताने जा रही हूँ। 30 नवंबर को छठी का मॉर्निंग में साइंस का है और इवनिंग में drawing, home science, music, vocal, instrumental और एग्रीकल्चर का है। सातवीं कक्षा का मॉर्निंग में हिंदी का, इवनिंग में साइंस का। आठवीं का मॉर्निंग में MATHS का, इवनिंग में एसएस का, 30 तारीख। नाइन्थ का MATHS का मॉर्निंग में, हिंदी का इवनिंग में, यानी evening means after lunch. Tenth का science morning, Sanskrit, Urdu, drawing, optional subject जितने भी उनका इवनिंग में। इलेवेंथ का देख लीजिए 30 तारीख को सोशोलॉजी, बिजनेस स्टडी, केमिस्ट्री, और ये हमारा आफ्टर रिसेस हो जाएगा संस्कृत, पंजाबी, उर्दू, ओएसएस और एंटरप्रेन्योरशिप। ट्वेल्थ क्लास का 30 तारीख को इंग्लिश कोर का और इवनिंग यानी after recess Hindi core, means दोनों लैंग्वेज आपकी एक ही दिन आ जाएंगी। और अब हम आ जाते हैं फर्स्ट दिसंबर, एक दिसंबर को आप देख लीजिए ये पेपर है हमारे मॉर्निंग और इवनिंग बोल रही हूँ मैं बार बार। सिक्स्थ का Sanskrit Urdu Punjabi after recess SS का। सेवन्थ क्लास की बात करती हूँ बेटा, ये देखो सेवन्थ क्लास का मॉर्निंग में इंग्लिश का after recess Sanskrit Urdu Punjabi. Eighth class देख लीजिए, मॉर्निंग साइंस, इवनिंग में after recess drawing, home science, music, vocal instrumental और agriculture. Ninth class morning science, evening SS. Tenth class एक तारीख की बात चल रही है, मॉर्निंग इंग्लिश, इवनिंग में कोई पेपर नहीं है। इलेवेंथ क्लास देख लीजिए अब आप, मॉर्निंग में हिस्ट्री, फिजिक्स, अकाउंटेंसी, इवनिंग में हिंदी कोर और इलेक्टिव। और ट्वेल्थ के लिए अब मैं स्क्रीन को थोड़ा सा ऊपर करती हूँ, ये देखिए ट्वेल्थ क्लास का है, मॉर्निंग में है आपका सोशोलॉजी, बिजनेस स्टडी और केमिस्ट्री का, और इवनिंग में को होम साइंस का, ठीक है। और अब आपका लास्ट बच जाता है दो दिसंबर। आप देख लीजिए केवल एक दो एक दो तीन चार और पाँच ही दिन में आपके सारे एग्ज़ाम कवर हो जाएंगे, ताकि आप आगे भी फिर अपने सिलेबस को बढ़ा सकें। जल्दी से दो तारीख को देखते हैं बेटा। दो तारीख को सिक्स्थ क्लास, ठीक है भाई, सिक्स्थ क्लास का मॉर्निंग में इंग्लिश का है, इवनिंग में कोई पेपर नहीं है। सिक्स्थ दो तारीख को इवनिंग में कोई भी पेपर नहीं है। आगे बढ़ूँ, सेवन्थ क्लास की बात करते हैं, मॉर्निंग में optional drawing, home science, music, vocal instrumental और एग्रीकल्चर का है। एट्थ क्लास की बात करते हैं, संस्कृत, उर्दू, पंजाबी का पेपर है। नाइन्थ क्लास की बात करूं तो बेटा कंप्यूटर का पेपर है, इस बार कंप्यूटर का पेपर भी आपका दिया गया है जो बच्चे ले रहे हैं। टेंथ क्लास पर आ जाती हूँ तो मैं उनका एसएसटी का पेपर है। और इलेवेंथ की बात करें तो अब स्क्रीन को थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, ये देखिए दो तारीख की बात चल रही है, तो इलेवेंथ क्लास का आपका पेपर है कंप्यूटर साइंस, ज्योग्राफी का, और इवनिंग में एन एस किया हुआ है फॉर फिजिकल एजुकेशन का। और ट्वेल्थ क्लास का दो तारीख को है fine arts, music, psychology, agriculture और इवनिंग में कंप्यूटर साइंस और ज्योग्राफी का। और जल्दी से जो इंस्ट्रक्शन मिली है वो और मैं आपको बता देती हूँ कि exam of students appearing in any state, national, international events can be taken after these exams. जो बच्चे किसी इवेंट में भाग ले रहे हैं उनके एग्ज़ाम बाद में हो जाएंगे, ठीक है, जहाँ जब भी वो उस इवेंट से आते हैं। और दूसरा ये है कि some adjustment due to subject combination, तो जो स्टार मार्क वाले पेपर है वो बाद में लिए जा सकते हैं। जैसे इस पर पब्लिक एड पर स्टार लगा हुआ है, तो अगर उस दिन ज़्यादा पेपर हो जाते हैं तो बाद में स्कूल वाले वो आपके प्रिंसिपल पर डिपेंड करेगा कि कैसे उन्होंने लेना है। तो ये आपकी सेट की DATE SHEET आपके स्क्रीन पर है और आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें। और MATHS के SAMPLE PAPER लेने के लिए सभी क्लासेस के MATHS के SAMPLE PAPER के लिए channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.